नमस्का राजनमा टीवी पर आपका स्वागत हैं में प्रियाम आपके साथ शिल्पा शिट्टी का मानना है कि हिंदी फिल्म इंडरिस्ट्री आज भी मेल डॉमिनेटिंग है शिल्पा ने का कि उनी सीरियस फिल्म में करना नहीं पसंद है वो ऐसी फिल्मों में काम करना पसंद भी नहीं करती ये सबी जानते हैं कि शिल्पा शिट्टी योक साधना में कितना विश्वास करती है उन्होंने इसकी मिसाल देते हुए कहा कि उन्हें जब भी गुसा आता है तो वो प्राणायम कर लेती है शिल्पा की अपकमिंग फिल्म सुखी का हाली में ट्रेलर रिलीस हुआ है ये फिल्म ऐसी लड़की पर अधारी थे जो बेधड़क बेपरवा बेशरम सी है हलाकि 20 साल बाद जब वो खुद को पीछे पलट कर देखती है तो अपने आपको पहचान नहीं पाती है उसे ये एहसास होता है कि पहले की सुखी और बात की सुखी में बहुत अंतर है उन्होंने बता है ये फिल्म एक पारिवरिक फिल्म है जिसे बहुत गंबीर विशे को बहुत एंटर्टेंटिंग तरीके से फिल्म आया गया है इस फिल्म को आप अपने परिवार के साथ इंजॉई कर सकते हैं शिल्पा का मानना है कि फिल्मों के जरी हम लोगों को सेल्फ लव, सेल्फ रिस्पेक्ट जिसी बातें इंटरटेंट्मेंट के माध्यम से सिखाने और समझाने में ज़्यादा सफल होते हैं पहले राजकुमार हिरानी ने थ्री इडिट की द्वारा सुसाइट के मुद्दे को समझाने का प्रयास किया था ऐसे ही अब हमारी फिल्म सुखी भी आपको एक अच्छा मेसेज देने वाली है शिल्पा कहती है मुझे सीरियस फिल्में करना नहीं पसंद है क्योंकि एक दर्शक बनकर मैं सीरियस फिल्में इंजॉइन नहीं करती हूँ ऐसा नहीं है कि मुझे पहले serious role offer नहीं हुए हैं लेकिन मुझे ऐसे किर्दार निभाना पसंद नहीं है जिसमें मैं खुद enjoy नहीं करती हूँ इसी के साथ बने रही है राजनामा टीवी के साथ नहीं बाद